नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M. S. SSC NOTES में। दोस्तों आज के स्टूडियो में हम लोग पर्यावरण अध्ययन यानी ENVIRONMENT STUDIES के बारे में बात करने वाले हैं, जिसके हम लोग 15 क्वेश्चंस लिए हुए हैं। तो यह इंपॉर्टेंट है आपके जो आने वाले एग्जाम है, जैसे कि आपका REET का एग्जाम आने वाला है या CTET का एग्जाम आने वाला है। और वैसे भी अब CTET का एग्जाम तो बहुत ही पास है आपके, और उम्मीद है कि जल्दी इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और बात करें WRITTEN EXAM की, तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह उससे भी संबंधित है, क्योंकि यह सब्जेक्ट WRITTEN EXAM में भी आने वाला है। ठीक है, तो देर ना करते हुए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। और उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और एक लाइक का बटन दबा दीजिए, क्योंकि वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले पहला क्वेश्चन है कि पर्यावरण क्या है। ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि पर्यावरण है क्या, एनवायरनमेंट जो है है क्या। तो पर्यावरण का मतलब क्या होता है कि हमारे चारों तरफ ना, देखिए एनवायरमेंटल, देखिए पर्यावरण, ठीक है, पर्यावरण का मतलब क्या होता है, पर्यावरण यानी हमारे चारों तरफ से जो घेरा हुआ होता है उसको हम क्या कहते हैं, पर्यावरण कहते हैं। आप ऐसे इसका WRITTEN EXAM में आप ऐसे लिख सकते हैं, और आपके ऑप्शन में आ गया तो अगर आप CTET और REET की तैयारी कर रहे हैं तो। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पे इसे आगे भी बढ़ाया गया है कि वातावरण जो हमें वह अन्य जीवधारियों को प्रभावित करता है। ठीक है, मतलब कि हमारे चारों तरफ का ऐसा आवरण, ऐसा वातावरण जो कि क्या करता है हमें, यानी हम जो इस धरती पे जो हमारे जो आसपास के जीवधारी भी हैं उनको क्या करता है, प्रभावित करता है, उसको हम क्या कहते हैं, पर्यावरण कहते हैं ना, आसपास का माहौल। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न हमारा कि भारत में सबसे अधिक वन किस प्रदेश में है। तो सबसे ज्यादा वन कहाँ पाया जाता है, सभी को पता है, यह क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है तो शायद याद ही होगा आपको। तो वो है एमपी यानी मध्य प्रदेश में पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि पौधे अपनी खाद्य निर्माण प्रक्रिया में CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस वायुमंडल से लेते हैं और बदले में जीवधारियों को सांस लेने के लिए क्या देते हैं। ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि सांस लेने के लिए क्या इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। तो सांस लेने के लिए हमारा इंपॉर्टेंट होता है ऑक्सीजन। तो क्या देता है, ऑक्सीजन। या जब जब यह प्रक्रिया चलती है तो कार्बन डाइऑक्साइड वो लोग एब्जॉर्ब करते हैं एंड ऑक्सीजन लोग क्या करते हैं, छोड़ते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड द्वारा कौन सा प्रदूषण होता है। तो जाहिर सी बात है ये सारी तीनों गैस, तीनों क्या है, ये गैसें हैं। तो गैस किसको प्रभावित करेगी बताइए। तो जाहिर सी बात है गैस तो हमेशा एयर को प्रभावित करेगी, है ना, वायु को प्रभावित करेगी। तो कैसा प्रदूषण होगा, वायु प्रदूषण होगा, और जिससे हानियां तो पता नहीं कौन कौन सी होंगी, है ना। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षा किस प्रदूषण को मापने के लिए की जाती है।
है ना। तो सोचिए कि बायोकेमिकल, तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की जो परीक्षा, ये किस प्रदूषण को मापने, यानी जो परीक्षा क्या परीक्षण समझिए इसको, जो परीक्षण एक्सपेरिमेंट होता है वे किस प्रदूषण को मापने के लिए किया जाता है, तो वे होता है जल प्रदूषण के लिए। किसके लिए होता है? जल प्रदूषण के लिए होता है। तो अगला क्वेश्चन आपका कि पैन, पैन का क्या मतलब होता है, पहले देखिए पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट, ठीक है, पी ए एन, पैन। तो इसको यह क्या है, मीन्स इसका काम क्या है या है क्या ये, तो ये क्या है, एक तरह का वायु प्रदूषक है, ठीक है, यानी इसके कारण क्या होता है, वायु प्रदूषित होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है, तो यह कहाँ पे है दोस्तों, तो ये हमारा है नागपुर। और आपको पता है कि नागपुर किस राज्य में है, तो वह महाराष्ट्र में है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इसी बात अगला क्वेश्चन ये है कि वायुमंडल में ओजोन परत हमारी रक्षा किन किरणों से करती है? बचपन से ये भी पढ़ते आए हैं और हमारे ख्याल से हमारे कान को तो आदत पड़ गई होंगी, है ना, कि ये क्वेश्चन सुनते सुनते कि वो जो ऊपर हमारे एक ओजोन लेयर है, है ना, तो वो किस चीज़ से रक्षा करती है हमारी, तो वो है हमारा पैराबैंगनी किरणें, ठीक है। कहाँ से निकलती हैं ये? सूर्य से निकलती है, है ना। और एक क्वेश्चन ये भी बनता है, तो इससे क्या हानि हो सकती है, तो इससे हमारा स्किन कैंसर हो सकता है, ठीक है, चर्म रोग हो सकता है और भी कई प्रकार के रोग हो सकते हैं इससे। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक पाई जाती है, तो सबसे ज़्यादा गैस जो होती है वायुमंडल में पाई जाती है, मीन्स जो वायुमंडल है हमारा, पृथ्वी का जो वायुमंडल है उसमें सबसे ज़्यादा गैस कहाँ पाई जाती है, यानी यह कौन सी पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है, तो आपको पता है क्षोभ मंडल में पाई जाती है। लेकिन कौन सी गैस, तो वो गैस का नाम है हमारा नाइट्रोजन। कितने परसेंट है दोस्तों, है ना, तो अब याद आ गया होगा। तो सबसे ज़्यादा कहाँ कौन सी गैस है, वे नाइट्रोजन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कि आकाश नीला किसके कारण दिखाई देता है, तो नीला तो है नहीं, है ना, बताइए। अच्छा रियल में आकाश किस कलर का है, सोचिए। तो अभी तक तो आपके दिमाग में आ गया होगा, कुछ लोग अभी भी नहीं सोच पाए होंगे। तो यार दोस्तों क्या होता है, आकाश तो काला होता है ना। देखिए जब अंतरिक्ष से फोटो ली जाती है तो वहाँ पे सारा ब्लैक ब्लैक होता है, लेकिन नीला क्यों दिखाई देता है, तो ये होता है हमारा प्रकीर्णन के कारण। कौन सा प्रकीर्णन, जो हमारे हवा में बहुत सारे जो गैसेज और धूल कण रहते हैं, तो जो सूर्य की किरणें होती हैं टकराती हैं, तो नीला का नीला कलर जो है वे बहुत ज़्यादा क्या होता है, फैलता है, तो जिसके कारण क्या होता है, आकाश हमें नीला दिखाई देता है, है ना। बारिश के समय तो और मतलब जैसे जैसे समय बदलता रहता है तो हमें आकाश का कलर भी थोड़ा थोड़ा चेंज होता दिखाई देने लगता है, है ना। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है कि विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो वर्ल्ड एनवायरमेंटल डे कौन सा है? तो वो है पाँच जून, याद होगा। इन्वायरमेंट पढ़ रहे हैं तो इतना तो याद ही होगा कि पाँच जून को मनाया जाता है, नहीं याद है तो रट लीजिए इस तारीख को, ठीक है, दोबारा नहीं बोलूंगा। अगला प्रश्न है आपका कि ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता है या घटता है? और ग्रीन हाउस गैस यानी इस इन गैसों को हम लोग प्रेशर कुकर गैसेस भी कह सकते हैं, यानी ऐसा कह सकते हैं अगर ये गैसेस हमारी पृथ्वी पे बहुत ज़्यादा हो जाएं तो हमारा पृथ्वी कैसा हो जाएगा, एक प्रेशर कुकर हो जाएगी, है ना। तो प्रेशर कुकर में क्या होता है, तापमान बढ़ता है कि घटता है? बढ़ता है ना, तो क्या हो जाएगा, ये तापमान बढ़ जाएगा, है ना। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है हमारा, पर्यावरण का दुश्मन किस वृक्ष को कहा जाता है? सोचिए, अब वृक्ष तो क्या होता है, सारे वृक्ष तो फायदेमंद होते हैं, लेकिन पर्यावरण का दुश्मन यह किस वृक्ष को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है यूकेलिप्टस को, ठीक है। इसको हम सफेदा के नाम से जानते हैं हिंदी में, ठीक है। तो याद रखिएगा, बहुत ही हानिकारक पौधा या वृक्ष कह सकते हैं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है, ठीक है। ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में हम लोग पढ़े थे और जाहिर सी बात है जो यहाँ तक पहुँचा है आप लोग सभी ग्रेजुएशन कर ही लिए होंगे, तो ऐसा तो है नहीं कि एक बार भी आप लोग ग्रीन हाउस का प्रभाव नहीं पढ़े होंगे। तो ये बार रिवीजन कर लेते हैं। क्या है कि ग्रीन हाउस प्रभाव में क्या होता है कि सूर्य की जो किरणें होती है वे पृथ्वी पर आ तो जाती हैं, लेकिन क्या होता है फिर उसके बाद, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड गैस के घेरे के कारण वापस नहीं जा पाती। मतलब क्या समझा आपने? मतलब ये है कि जो क्या होता है, जो किरणें आ रही हैं लेकिन जो ऊपर है वे क्या है, हमारी सी ओ सी ओ टू की परत जमी हुई है, परत बनी हुई है, गैसें मिलके घेर ली हुई है, तो जो हमारी हीट है वे क्या हो रही है, ऊपर नहीं जा पा रही, जिसके कारण यहाँ पे क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट होने लगता है। इसको हम कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो इससे क्या होता है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत भारी लगता है, है ना, तो ये रीज़न हो जाता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। और इस समय आपको पता है कि ग्रीन हाउस हमेशा बढ़ी जा रही बढ़ी जा रही है, बहुत बड़ी समस्या होती जा रही है। इसको हटाने के लिए चाइना में आप लोग देखते होंगे कृत्रिम वर्षा भी की जाती है, दिल्ली में भी एक बार ट्राई किया गया था, है ना, जो खुद से बादल बना के जो बारिश करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कि राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कितने प्रतिशत भूभाग पर वन होना अनिवार्य है, ठीक है, किसके अनुसार, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार। तो ये कितना होना चाहिए, 33% क्या होना चाहिए बताइए, 33% वन होना चाहिए, बाकी सब जगह आदमी। लेकिन क्या होता है, 33% मांग रहा है हमसे नेचर, लेकिन हम वो भी नहीं दे पाते उसको। तो 33% क्या अभी हमें लगता है कि फ्यूचर में कहीं ऐसा ना हो कि 3% भी ना बचे, है ना। लेकिन ऐसा होगा तो फिर हम लोग के पास फिर पूरा पृथ्वी जंगल ही हो जाएगी फिर तो धीरे धीरे।
खैर कोई बात नहीं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो जल्दी से एक लाइक दबा दीजिए और साथ ही साथ ऐसे ही वीडियोस और पाने के लिए नीचे कमेंट करें हमें, और हमें इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक का बटन दबा दीजिएगा और बेल आइकॉन भी दबा दीजिएगा, जिससे अगला वीडियो आपको जल्दी से मिल जाए जब भी हम लोग अपलोड करेंगे। वैसे तो डेली अपलोड होता है, आपको पता ही होगा। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।